हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे National commission की एक judgement में जिसमें सफिशिएंट बैलेंस Bankaccount में होने के बावजूद चेक को डिसऑनर किया गया। इसकी वजह से National commission ने HSBC Bank को 15 लाख की कंपनसेशन complainant को पे करने का ऑर्डर किया। कोर्ट का नाम है National Consumer Dispute Redressal Commission. Date of decision है 12 June 2023, 12 June 2023 का डिसीजन है। केस नंबर है 507 ऑफ 2016। केस का टाइटल है ANIL MILKHIRAM GOYEL and other versus HONGKONG and SHANGHAI BANKING CORPORATION LIMITED HSBC। Case के इफेक्ट क्या है कि complainant का Bankaccount फ्रोज करने से पहले, फ्रीज करने से पहले 15 साल से complainant उस Bank को, ज्वाइंट सेविंग Bankaccount को ऑपरेट कर रहा था। 2007 और 8 में complainant ने Bank से लोन लिया। वो लोन जो अकाउंट था वो सेविंग Bankaccount के साथ लिंक था। complainant ने उस लोन को पे कर दिया और जो लोन अकाउंट था वो क्लोज हो गया और सारे जो डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट किए गए थे या चेक इशू किए गए थे वो सारे कैंसिल किए गए। उसके बाद complainant है वो अपना सेविंग Bankaccount बिना किसी हिंड्रेंस के वो ऑपरेट करता रहा। 19 नवंबर 2015 को जब complainant ने एटीएम से मन-, पैसा विड्रा करने की कोशिश करी तो वो ट्रांजैक्शन डिक्लाइन करेगी। इंक्वायरी करने पे पता चला कि उसके जो केवाईसी हैं वो अपडेटेड नहीं है। complainant ने Bank ब्रांच में विजिट किया, वहाँ पे उसको पता चला कि जो उसके दो Bankaccount है उसमें लोन अकाउंट है वो लोन अमाउंट है वो आउटस्टैंडिंग दिखा रहा है। उसके बाद complainant ने Bank को ईमेल करी, साथ में लोन क्लोजर लेटर था वो अटैच किया और Bank को रिक्वेस्ट की कि जो उसके Bankaccount के ऑपरेशन के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई हैं उसको रिमूव किया जाए। साथ ही साथ complainant ने फर्दर Bank को इन्फॉर्म किया कि जो लोन जो सेविंग Bankaccount है उसको फ्रीज करने से पहले के जो चेक इशू किए गए हैं अगर वो डिसऑनर होते हैं तो उसके लिए Bank है वो जिम्मेदार होगा। 25 नवंबर को दो चेक थे वो रिटर्न करेंगे, डिसऑनर करेंगे Bank के द्वारा, जबकि उस समय पे उसके सेविंग Bankaccount में सफिशिएंट पैसा था उन चेक को ऑनर करने का, बट Bank के द्वारा वो चेक थे वो डिसऑनर करेंगे, जिसकी वजह से complainants की क्रिमिनल लाइबिलिटी खड़ी होगी और साथ के साथ उसको पब्लिक एम्बेरसमेंट भी हुई। इसके बाद Bank ने रिप्लाई फाइल किया कि आरबीआई की गाइडलाइन के मुताबिक कस्टमर के हर 2 साल बाद केवाईसी अपडेट होने थे। complainant के साथ फॉलोअप करने के बावजूद भी केवाईसी नहीं दिए गए। इस वजह से Bank ने विद नो ऑप्शन के साथ टेम्परेरी रिस्ट्रिक्शन थी वो उस Bankaccount के ऊपर लगाई थी, तो जिसको ड्यूली कम्युनिकेट किया गया था complainant को। complainant के नंबर 1 के डॉक्यूमेंट थे वो नवंबर 2015 में अपडेट करे गए और complainant नंबर 2 के जो डॉक्यूमेंट थे वो स्टिल अवेटेड थे।
अब कमीशन ने हेल्ड किया कि ऐसा कोई भी रिकॉर्ड पे, कुछ भी ऐसा रिकॉर्ड पे नहीं है कि Bank ने जो complainant को as a high risk customer है वो आइडेंटिफाई किया है, जिसके मुताबिक आरबीआई की गाइडलाइन के मुताबिक हाई रिस्क कस्टमर को हर दो साल में केवाईसी अपडेट करना है। बट complainant को as a high risk customer को एज ए क्लासिफाइड करने का कोई भी प्रूफ नहीं है। और फर्दर जो उसका अकाउंट फ्रीज हुआ है, जो ज्वाइंट अकाउंट complainant का फ्रीज हुआ है इस ग्राउंड के कि उसके केवाईसी अपडेट नहीं थे, रिन्यू नहीं थे या non depositing of any outstanding amount in any of the loan account जो कि उसने पहले ही सेटल कर दिए थे लोन अकाउंट, और जिसकी वजह से उसकी जो एटीएम की ट्रांजैक्शन थी वो डिक्लाइन हुई। उसके बाद उसके जो चेक थे वो डिसऑनर किए गए इंस्पाइट की complainant का सफिशिएंट बैलेंस अकाउंट था ज्वाइंट अकाउंट में उस टाइम पे, जो कि बिल्कुल ही अनजस्टिफाइड है और जिसने complainant की रेपुटेशन को एडवर्सली इफेक्ट किया। इसकी वजह से उसकी क्रिमिनल एक्शन उस पर आया चेक डिसऑनर की वजह से। तो कमीशन ने Bank के इस एक्ट को नेग्लिजेंट मानते हुए डेफिशिएंसी इन सर्विस माना और complainant को जो उसकी अनवांटेड ह्यूमिलिएशन हुई, एम्बेरसमेंट हुई, लॉस ऑफ रेपुटेशन हुई, उसके लिए इसको complainant को एंटाइटल माना कि वो कंपनसेशन लेने का एंटाइटल है। और फर्दर कमीशन ने डायरेक्ट किया कि उसका bankaccount है वो डीफ्रीज किया जाए और साथ ही साथ 15 लाख की कंपनसेशन मेंटल एगोनी, हरासमेंट और एडवर्स इम्पैक्ट ऑन जो उसकी रेपुटेशन पे complainant के हुआ है चेक डिसऑनर होने की वजह से, स्पाइट ऑफ कि उसके पास सफिशिएंट बैलेंस था, उसके वजह से 15 लाख Bank complainant को पे करेगा। और ये डायरेक्शन कमीशन की तरफ से Bank H B S HSBC Bank को दी गई कि वो complainant को 15 लाख रुपया पे करेगा। So thank you for watching this video. Thank you.